अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं law and sociology academy. Law and sociology academy आप लोगों के लिए general knowledge के फाइव थाउज़ेंड MCQs की सीरीज़ लेकर आया है। इसमें आपको वन वीडियो में फिफ्टी MCQs मिलेंगे और ये MCQs रिलेटेड होंगे इस्लामियात से, पाकिस्तान स्टडी से, जनरल साइंस से रिलेटेड होंगे, पाकिस्तान अफेयर से रिलेटेड होंगे और साथ ही साथ करंट अफेयर्स से भी रिलेटेड MCQs इसमें शामिल होंगे। सबसे पहले जो हम MCQs डिस्कस करने वाले हैं वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से रिलेटेड हैं और इसी सीक्वेंस ये ख़त्म होंगे तो फिर पाकिस्तान स्टडीज़ और जनरल साइंस सारे एक्स ये आते रहेंगे आपके पास। और इंशाल्लाह ये हम फाइव थाउज़ेंड MCQs का टारगेट बहुत जल्द अचीव कर लेंगे कि डेली बेसिस के पे आपको ये वीडियोस मिलने वाली हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इज, अच्छा ये general knowledge के क्वेश्चंस जो हैं वन लाइनर बनाए हैं आप लोगों का टाइम सेव करने के लिए। जब आप फोर फोर ऑप्शंस याद करते हैं तो वो थोड़ा सा टाइम टेकिंग हो जाता है। तो अगर आप एक लाइन आपने करेक्ट ऑप्शन याद कर लिया तो बाकी जो भी आएगा तो आप उसमें से करेक्ट को ढूंढ पाएंगे। So let's get started. Holy Prophet was born in 571 AD, 22nd April. Father's name Hazrat Abdullah. Mother's name Hazrat Amina. Maternal grandfather's name Wahab bin Abdul Manaf. Maternal grandmother Batra. Real name of Abu Muttalib was Shahba. ये थोड़ा सा इसमें हो गया है, टेक्स्ट मिस हो गया तो इसको हम रहने देते हैं। Grandmother name Fatima. Ten is the number of uncles and aunts. Prophet journeyed to Syria with Abu Talib at 12 years. At 25, Prophet married to Hazrat Khadija. Hazrat Khadija accepted first in women and in all. Hazrat Khadija accepted Islam first in women and in all. Hazrat Abu Bak- Bakr accepted in men. Hazrat Ali accepted first in children. Warqa bin Nawfal verified Prophet for the first time. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वेरी फर्स्ट टाइम उन पे वही नाजिल हुई तो वो थोड़े घबरा गए थे, उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है। उन्होंने जाके बिस्तर अपने ऊपर, चादर ऊपर अपने लपेट ली और सारी कंडीशन जो है हज़रत खदीजा को बयान की। <clears throat> तो उन्होंने आप, वो आपको ना वरका बिन नौफल के पास ले गई, क्योंकि वो माहिर दीन थे उस वक्त के, और उन्होंने सारी ये अपनी कैफियत बयान की। तो उन्होंने सबसे पहले तस्दीक भी की कि आपको अल्लाह ताला ने अपना नबी मुंतखब कर लिया है और वो निशानियाँ पूरी हो रही थीं। Holy Prophet had daughters and three sons. Four daughters and three sons. Four is missing here. At age of 40, Holy Prophet received first Wahi. In 622 AD, Prophet married to, uh, sorry, in 622 AD, Prophet migrated to Medina. Hazrat Halima was the foster mother of Holy Prophet. Besides Hazrat Halima Razila Ta'ala anha, Holy Prophet peace be upon him said that Umm Ayman is also my mother. Foster mother का ये कॉन्सेप्ट है कि अरबों में ये रवाज था कि बच्चे को पैदाइश के बाद आ, किसी शहर से दूर किसी गांव में किसी तंदुरुस्त माहौल में भेज दिया जाता था, तो इसलिए रज़ाई माँ का रवाज बहुत आम था। Name of foster mother of Holy Prophet सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हलीमा रज़ी ताला अन्हा, हज़रत सोबिया रज़ी ताला अन्हा एंड हज़रत खौला रज़ी ताला अन्हा। How many years after the birth of Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ayman died? 6 years. Shima was the foster sister of Holy Prophet. Hazrat Halima looked after the Holy Prophet for 4 years. 35 was the age at the time of Hijri, Hajr Aswad inside incident. 35 was the age at the time of Hajr Aswad incident. Hajr Aswad की को जब उसकी प्लेसमेंट का जब आ, मामला चल रहा था तो सारे कबाइल आपस में लड़ने को तैयार हो गए। हर कबीले की ये ख्वाहिश थी कि हमारे कबीले में से कोई बंदा इसको प्लेस करेगा, लेकिन उस वक्त गो के नबूवत का सिलसिला अभी शुरू नहीं हुआ था, लेकिन हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बोल बाला बहुत अच्छा था। जो काफिर थे वो भी उनको सादिक और अमीन कहकर पुकारा करते थे। तो उस वक्त हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके दरमियान ये फ़ैसला किया कि एक चादर ले आओ, पत्थर को उस चादर पे रखो और तमाम कबीलों के जो सरदार हैं वो उस चादर को साइड से पकड़ लें, और इस तरह से ये लड़ाई उन्होंने ख़त्म करवाई। Wife of Abu Lahab used to spread thorn in the way of Prophet in fourth year of prophethood. नबूवत के चौथे साल में अबू लहब की वाइफ ने आपके रास्ते में कांटे जो है बिखेरना शुरू किए। होम ऑफ हज़रत अरकम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा used as the center of secret preaching by the Holy Prophet. शुरू शुरू पे जब इस्लाम की प्रीचिंग स्टार्ट हुई तो आ, इतना ज़्यादा इस्लाम बहुत कमज़ोर हालत में था, कफ़ार बहुत ज़्यादा ताकतवर थे, तो यानी अल्लाह का ये हुक्म था कि शुरू पे सीक्रेटली उसकी प्रीचिंग की जाए, इस्लाम की तबलीग की जाए, लोगों को इस्लाम की दावत दी जाए। तो हज़रत अरकम अलैहिस्सलाम का घर जो था वो सीक्रेट प्रीचिंग का सेंटर था उस वक्त। In seventh Nabawi boycott of Banu Hashim began. Hazrat Adam met with Holy Prophet on the first heaven. ये वाक़या मेराज में से एक MCQs उठाया गया कि जब वो मेराज पर गए थे तो उन्होंने उन्हें फर्स्ट हेवन पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मिले। Hazrat Isa and Hazrat Yahya on second on second heaven. Hazrat Yaqub on third heaven, Hazrat Idris on fourth heaven, Hazrat Haroon on fifth heaven, Hazrat Musa on sixth heaven and Hazrat Ibrahim on seventh heaven. Al-Qaswa is the name of camel on which Prophet traveled. Prophet purchased mosque land at Medina from two orphans, Shell and Shuel. Charter of Medina was issued on 1st AH. It had 57 articles. Transfer of Qibla was ordered in second AH, eight, eighth month. अच्छा, तो जब ट्रांसफ़र ऑफ किबला का वाक़या हुआ था तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ा रहे थे। नमाज़ के दौरान दौरान ही जैसे ही वही नाजिल हुई तो हज़ूर ने अपना रुख बदल लिया नमाज के दौरान। तो तमाम सहाबा ने उनकी पैरवी का आलम देखें कि उन्होंने भी बग़ैर सवाल किए उनके पीछे अपना मुँह अपना रुख बदल लिया। तो बाद में उन्होंने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्वेश्चन किया कि आपने ऐसा क्यों किया, इसके पीछे वजह क्या थी? तो तब उन्हें बताया गया कि अब किबला जो है वो तब्दील हो चुका है। Twenty seven total number of ghazwas. First Ghazwa of Islam was Widan Abwa, fought in twelfth month of first Hijri.
Jang Badr occurred in 2 AH 313 fought in battle. Muslims, sorry यहाँ पे मिस हुआ है एक दो words. Jang Badr occurred in 2 AH 313 Muslims fought in battle. And the next question is number of hadith collected by Abu Huraira रज़ी अल्लाह ताला अन्हा 5374 पाँच हज़ार तीन सौ चौहत्तर अहदीस अबू हुरैरा ने कलेक्ट की। प्रॉफिट हज़रत नूह अलैहिस्सलाम नोन एज शेखुल अंबिया। Abu Ubaida bin Jarrah was entitled Aminul Ummat. Next is Hazrat Umar proposed Azan for the first time. And here is the next question. The dome over the sacred grave of the Holy Prophet is known as Gumbad Khizra. ये गुम्बद खिजरा का जिक्र आपने अक्सर नातों में बहुत सुना होगा। Baitul Manur is a place where 70,000 angels were circulating during the Holy Ascension. Baitul Mamur is on seventh heaven. Baitul Mamur कहाँ पर है? बैतुल मामूर सेवन्थ हेवन पर है और वहाँ पर सेवेंटी थाउजेंड एंजल्स जो है सर्कुलेट कर रहे थे। Okay and this is the last question of the video. और आप लोग वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आप अपने दोस्तों के साथ सिंसियर हैं तो उनके साथ भी वीडियो शेयर कर दीजिएगा ताकि उनका भी फ़ायदा हो और उनकी प्रिपरेशन भी बेस्ट हो जाए। और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त मिल सके। ओके, अल्लाह हाफिज़। Next question is surname of Halima Sadia was Umme Qibtiya. Surname of Prophet was Abu al-Qasim. Next is Daya of Prophet was Shifa, who was mother of Abdul Rahman bin Auf. Next is Abdul Muttalib died in 579 AD. Abdul Muttalib was the grandfather of Holy Prophet. Maisara, a slave of Khadija, accepted, sorry, accompanied Prophet to Syria. Maisara, a slave of Khadija, accompanied Prophet to Syria. Next is first foster mother was Sobia, who was mother of Hamza. For 6 years, Halima took care of Prophet, peace be upon him. For 2 years, Abdul Muttalib took care of Prophet. And the next question is, after 7 days, the Aqiqah ceremony of Prophet was held. Prophet belonged to Banu Hashim clan of Quraysh tribe. Among uncles, Abbas and Hamza embraced Islam. Uncles of Holy Prophet, peace be upon him. Amina was buried at Abwa between Makkah and Medina. Next question is, 6 months before the Prophet's birth, his father died. हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से 6 माह पहले ही उनके वालिद फौत हो गए थे। Prophet had no brother and no sister. Foster father of Prophet was Haris. At the age of 15, Harb Fijar took place. Harb Fijar means war fought in the prohibited months. First father's, father-in-law of Prophet was Khuwailid. Khuwailid. Next question is, Amina belonged to Bani Zuhra tribe. And the next question is, Umar and Hamza accepted Islam in 615 AD, 5th Nabawi. Here is the next question. Social boycott of Banu Hashim took place in 7th Nabawi. Shib means valley. Social boycott continued for 3 years. A group of Medina met Prophet in 11th Nabawi.
Next question, according to Aqaba took place in, sorry, Accord of Aqaba took place in 30th Nabawi. Here is the next question. On 27th Rajab, 10 Nabawi, the event of Miraj took place. 10th Nabawi was called Amul Hazan, verse of grief. और फ्रेंड्स, आपके लिए इस वीडियो के एंड पे एक क्वेश्चन मैं छोड़ूंगी जिसका जवाब आपने मुझे कमेंट्स में देना। वीडियो का आंसर आप, सॉरी, क्वेश्चन का आंसर इसी वीडियो में मौजूद है, तो आप अगर गौर से वीडियो देखेंगे तो फर्स्ट अटेम्प्ट में ही उसका आंसर कमेंट में लिख पाएंगे, और अगर नहीं भी आपको याद रहा तो कोई मसला नहीं है, आप वीडियो रिवाइंड करके देख लें और उस क्वेश्चन का आंसर दें। इससे आपको खुद को भी पता चलेगा आपको कितना याद रहा है और नहीं रहा। Okay, here is the next question. Name of the camel on which Prophet was riding in migration was Qaswa. Umar bin Hisham was the origin, original name of Abu Jahl. Umar bin Hashim was the original name of Abu Jahl. Abu al-Hakam is the title of Abu Jahl. Persons included in Bait Aqaba Dola 12 and in Bait Aqaba Sani 75. Next question is, Cave of Hira is 3 miles from Makkah. Next question, Hijrah took place in 30th Nabawi. And here is the next question. Medina is 338 kilometers from Makkah to 10 miles. Makkah conquest occurred in 8th year of Hijrah. Next question is, Prophet performed Hajj in 10th Hijri and Holy Prophet peace be upon him performed only one Hajj in his life. Here is the next question. Prophet was Prophet was peri-, uh, buried, sorry, buried, uh, buried in the Hajra of Hujra of Aisha. Viewers, यहाँ पे कुछ स्पेलिंग्स मिस्टेक मिस्टेक्स हैं, कहीं पर कुछ टेक्स्ट मिस हो गया जिसकी वजह से थोड़ा सा अल्फाज को मुझे समझने में प्रॉब्लम रहा है and sorry for that. Prophet was buried in the Hujra of Aisha. Next question is Prophet was born in first year of elephant. Here is the last question of this video. Ambassadors sent to Arab and other countries in 7th Hijrah. And question of the day, question of this video is on 27th Rajab, 10th Nabawi, which event took place? इस क्वेश्चन का आंसर आपको इसी वीडियो में मिलेगा। आप लोग कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और कल मेरे नेक्स्ट आने वाली वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।